हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे एक बहुत ही यमी सी मिठाई। इसको बनाने में ना ही milkpowder की ज़रूरत है, ना ही मावा, ना ही घी और ना ही बेसन। तो ये मिठाई सिर्फ दो चीज़ों से बिल्कुल ईज़िली तैयार हो जाएगी। और अगर आपका इंस्टेंट मिठाई खाने का दिल है तो ये मिठाई आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। बहुत ही जल्दी तैयार हो जाएगी और आप देख सकते हैं कितनी ब्यूटीफुल सी ये मिठाई तैयार हुई है। और फेस्टिवल्स के लिए भी ये बेस्ट ऑप्शन है, झटपट बनने वाली मिठाई है। तो आप लोग ज़रूर इसे एक बार ट्राई करें। तो चलिए बिना देर करे जल्दी से स्टार्ट करते हैं इस यमी सी मिठाई की रेसिपी को। यहाँ पर मैंने सबसे पहले 250 एम एल यानी एक ग्लास मिल्क लिया है। ये फुल फैट क्रीम मिल्क है और इसे वन बॉयल आने तक हम बॉयल कर लेंगे। बहुत ही अच्छे से फुल या मीडियम फ्लेम पर आप इसे वन बॉयल आने तक बॉयल कर लें। ये देखिए, एंड आफ्टर वन बॉयल हम इसमें 100 ग्राम यानी हाफ कटोरी शुगर ऐड करेंगे और इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर, अ, पाँच मिनट पकाएँगे। और आप हाई फ्लेम पर भी इसे अच्छे से पका सकते हैं, आपका टाइम बचेगा। और उसके बाद हम इसमें वन कप यानी 120 ग्राम डेसिकेटेड कोकोनट ऐड करेंगे और ये हमारी इंस्टेंट मिठाई बहुत ही जल्दी तैयार हो जाएगी। कोकोनट डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते हुए थिक होने तक इसी तरह पकाते रहेंगे और इसे पकने में मुश्किल से बस तीन मिनट लगेंगे। और अब हम इसमें कार्डमम एसेंस की कुछ ड्रॉप्स ऐड करेंगे। अगर आपके पास ये एसेंस नहीं है तो आप छोटी इलायची का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। और इसको हम लगातार चलाते हुए इसी तरह से पकाते रहेंगे। तीन से चार मिनट हमें बस इसे पकाना है। आप देखेंगे ये बिल्कुल थिक हो जाएगा। और इसके बाद हम कुछ ड्रॉप्स येलो फूड कलर की इसमें ऐड करेंगे। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है, बट ये पूरी तरह से ऑप्शनल है। अगर आपको नहीं ऐड करना तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं ये बिल्कुल रेडी है बैटर हमारा। इसने पैन को छोड़ दिया है, ये बहुत अच्छे से थिक हो चुका है। अब फ्लेम को ऑफ कर देंगे हम और दूसरे साइड पर हम एक केक टिन को अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। केक टिन की जगह आप कोई टिफ़िन या कटोरी, डिब्बा कुछ भी ले सकते हैं, उसे ऑयल या घी से ग्रीस कर लें और इस बैटर को अच्छे से इसमें हमें सेट करना है।
तो आपने देखा कि कितनी झटपट, कितनी Instant बनने वाली ये mithai है और बहुत ही फ्लेवरफुल है ये mithai, बहुत ही टेस्टी लगती है। और इसमें जो मैंने कार्डमम एसेंस डाला है वो ज़रूरी नहीं है, आप चाहें तो उसकी जगह half tea spoon cardamom powder यानी छोटी इलायची का पाउडर ऐड कर लें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और इसे मैंने डेकोरेट कर दिया चांदी के वर्क से और 20 मिनट फ्रिज में रख लें या फिर एक घंटे के लिए रूम टेम्परेचर पर छोड़ दें। ये barfi आपकी बिल्कुल अच्छे से सेट हो जाएगी और आप अभी देखेंगे कितनी ईज़िली इसका ये पीस निकल आया और कितना फ्रेश, कितना साफ सा पीस निकला है। तो ये barfi हमारी बनकर पूरी तरह तैयार है। बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही यमी barfi बनी है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पर कुछ पिस्ता से मैंने इसे और, अ, डेकोरेट कर दिया, ये देखने में और अच्छी लगने लगेगी। तो आप लोग ज़रूर ये barfi ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसी लगी। और अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और बहुत अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching my videos.